जय हिंद दोस्तों, इस बार इस दिवाली आप सभी लोगों के लिए खुशी की चाबी लेकर आ रहा है रतन टाटा की ड्रीम कार Tata nano. और अगर आप भी चाहते हैं इस कार को जल्द से जल्द इंडियन मार्केट पर लॉन्च कर दिया जाए तो भाई वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें जो रतन टाटा की इस ड्रीम को चाहते हुए जल्द से जल्द पूरा हो जाए। दोस्तों, रतन टाटा की ड्रीम जो है ना वो रेंज रोवर और रोल्स रॉयस भी हो सकती है, लेकिन उनको बनाना है टाटा की नैनो। और इसके पीछे का रीज़न मैं आपको बता दूँ कि वो चाहते कि इंडिया की हर एक घर पर भाई उनकी पर्सनल वाली कार हो। और भाई उसके पीछे का रीज़न है कि लोग जितने जो गरीब लोग हैं जो एक कार को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, वैसे में वो क्या करते हैं कि अपने बाइक पर ही तीन से चार लोग सफ़र करने के लिए निकल जाते हैं, जो इंडियन रोडों की सबसे काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। और भाई कोई भी रोड हो भाई मोटरसाइकिल पर दो से ज़्यादा लोग खतरनाक ही साबित होता है। और ऐसे में रतन टाटा चाहते हैं भाई जो लोग तीन से चार लोग सफ़र करते हैं वो उनके पास Tata nano हो। और रतन टाटा Tata nano के पीछे में एक रुपए का भी जो प्रॉफिट है ना वो नहीं कमाते हैं। सबसे बड़ा रीज़न है Tata nano को लेने का। दोस्तों इस बार इस दिवाली इस कार को एक नए अवतार पर नए फीचर नए लुक के साथ में लॉन्च किया जाने वाला है, जिसकी पूरी डिटेल हमने ऑलरेडी आपको दे दी थी, लेकिन उस पर भाई हमने नहीं बताया था इसके इंजन डिटेल्स को, क्योंकि उस वक्त वो चीज़ क्लियर नहीं थी और अब क्लियर हो चुकी है। तो आप सभी लोगों को अपडेट करना जरूरी है। तो अब आ चुके हैं आप सभी लोगों को रतन टाटा के ड्रीम कार Tata nano के इंजन डिटेल्स को बताने के लिए। दोस्तों यहाँ पर आप सभी लोगों को इलेक्ट्रिक के पेट्रोल इंजन पर मिलने वाली है 700 सीसी की रिफाइंड की हुई पेट्रोल इंजन, जिसको भाई टर्बो पेट्रोल हम नहीं बोल सकते हैं क्योंकि ये रिफाइंड की हुई नेचुरल पेट्रोल इंजन ही मिलने वाली है, जिसमें 45 bhp की पावर होगी और लगभग 65 एनएम तक का टॉर्क होगा, जो 25 से 30 kmpl तक की माइलेज आपको निकाल कर देने वाली है, जो कि सच में काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है। और अगर आप इसके टॉप स्पीड की बात करें तो अराउंड आपको 100 से लेकर 120 किलोमीटर प्रति घंटे तक की रफ्तार इस कार पर देखने को मिलेगी। और भाई एक छोटी कार के लिए इतनी रफ्तार काफ़ी ज़्यादा होती है। गाइस ये बार आप सब लोगों को इस पर, इसके बैक पर नहीं बल्कि इसके फ्रंट पर इसकी जो इंजन है ना वो लगाई जाएगी, जिस पर भाई और भी ज़्यादा जो रिस्क है ना वो कम हो जाने वाला है। और अगर आप वहीं इसके इलेक्ट्रिक को लेने के बारे में सोच रहे हैं तो आप सब लोगों को यहाँ पर मिलेगी 20 किलोवाट की इलेक्ट्रिक मोटर, जिसमें आपको मिलने वाली है 40 bhp की पावर और लगभग 85 एनएम तक का टॉर्क। तो गाइस बेसिकली नॉर्मल सी बात है ना कि इलेक्ट्रिक मोटर पर जो टॉर्क होता है वो ज़्यादा होता है, लेकिन पावर पेट्रोल से कम होती है। वो वैसा ही यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा, लगभग 200 किलोमीटर के आसपास की रेंज देखने को मिल जाएगी, जो फास्ट चार्जिंग डीसी एसी दोनों को सपोर्टेड होगी। मतलब आप इसके घर से भी चार्ज कर सकते हैं और भाई इलेक्ट्रिक स्टेशन पर जाके भी चार्ज कर सकते हैं, जिसकी टॉप स्पीड होगी 100 किलोमीटर प्रति घंटे की। मतलब थोड़ी सी स्पीड घट जाने वाली है इलेक्ट्रिक मोटर पर, जिसका को आप चार घंटे पर एसी से चार्ज कर सकते हैं, मतलब घर के चार्जर से। और अगर आप इसको डीसी से चार्ज करते हैं तो लगभग एक से सवा घंटे पर ये कार फ्री पर से फुल चार्ज हो जाएगी। तो आप सभी लोग इसके इलेक्ट्रिक और पेट्रोल में से कौन सी कार को लेना पसंद करेंगे? और आप अगर इसके सीएनजी के बारे में सोच रहे हैं तो आप सीएनजी को भी ले सकते हैं, कंपनी फिटेड सीएनजी का भी ऑप्शन मिल जाएगा, लेकिन वहाँ पर आपको बूट स्पेस बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, ये आप जान लें। और वहाँ पर भी आपको सात सौ सीसी की रिफाइंड की हुई पेट्रोल इंजन ही मिलेगी। हो सकता है कि वहाँ पर थोड़ी सी पावर कम कर दी जाए, क्योंकि जो इसकी सीएनजी होती है ना, वो उस पर भाई जो पावर है वो थोड़ी सी कम हो ही जाती है। तो कैसी लगी आपको रतन टाटा की Tata nano petrol, CNG और इलेक्ट्रिक पर कमेंट में जरूर से बताना आप किसको लेना ज़्यादा पसंद करेंगे, भाई बताना जरूर अपनी राय। तो मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए वीडियो को लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही कमाल की अपडेट रोजाना पाने के लिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।